नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम लोग याद करने वाले हैं प्रमुख नदी बांध परियोजनाएं, यानी कि दोस्तों कौन सी नदी पर कौन सा बांध है। दोस्तों आपको रटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम लोग सारे के सारे trick से याद करने वाले हैं। बस आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। दोस्तों पहला है टिहरी बांध। दोस्तों टिहरी बांध जो है वो भागीरथी नदी पर स्थित है। दोस्तों टिहरी में एक शब्द है हरी, हरी मतलब हारना। दोस्तों अगर आप कुछ भी कर रहे हैं, अगर उस काम में हार जाते हैं तो आपको क्या करना होगा कि उस काम को छोड़कर भागना पड़ेगा, मतलब कि भागीरथी नदी, ठीक है। इस प्रकार आपको रिलेटेड करके याद करना है, टिहरी से हारना और हारने के बाद भागना, तो भागने से हो जाएगा दोस्तों भागीरथी नदी, ठीक है। इस प्रकार आपको याद कर लेना है। दूसरा है दोस्तों हीराकुंड बांध। दोस्तों हीराकुंड बांध महानदी पर स्थित है। इसको किस प्रकार से याद करेंगे? देखिए दोस्तों हीराकुंड यानी कि हीरा, हीरा जो है दोस्तों वो कहाँ पाए जाएंगे? तो वो महान नदी पर पाए जाएंगे। जो नदी महान होगा दोस्तों उसी में हीरा पाए जाते हैं, ठीक है। तो हीराकुंड बांध जो है वो महानदी में स्थित है। इस प्रकार आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई बांध। दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है बेतवा नदी पर स्थित है। इसको कैसे याद करेंगे? तो देखिए दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई जो थी वो एक योद्धा थी, ठीक है, जो कि अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ती थी। तो वो दोस्तों लड़ाई जो लड़ती थी वो किससे लड़ती थी? तो बैत से लड़ती थी, यानी कि जो मार करती थी वो बैत से, ठीक है, यानी कि बैत से बेतवा। बैत जो दोस्तों बांस का बनता है उसे हम लोग बैत बोलते हैं, ठीक है ना। तो रानी लक्ष्मीबाई एक योद्धा थी और वो बैत से लड़ाई लड़ती थी, तो हो गया ना आपका बेतवा नदी। इस प्रकार से आपको याद करना है। नेक्स्ट है दोस्तों इडुक्की बांध। दोस्तों इडुक्की बांध जो है पेरियार नदी पर स्थित है। इसको कैसे याद करेंगे? तो देखिए इडुक्की से शब्द है एक डुबकी, तो हम लोग बोलेंगे इसको डुबकी, ठीक है, डुबकी यानी कि दोस्तों जो हम लोग स्नान करते हैं डुबकी लगा के, और जब भी पोखर में नहाते हैं या फिर नदी में, तो वहाँ पर क्या करते हैं दोस्तों हम लोग डुबकी लगा लगा के पेरते हैं, ठीक है, पेरते हैं यानी कि पेरना। तो दोस्तों इडुक्की से हो जाएगा मतलब डुबकी, और डुबकी लगा के पेरना, तो पेरना से हो जाएगा पेरियार, ठीक है। ऐसे हमको रिलेटेड करना है। तो इडुक्की बांध कहाँ पर है दोस्तों? पेरियार नदी पर। इस प्रकार आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट दोस्तों कोयना बांध। दोस्तों कोयना बांध कोयना नदी पर स्थित है, ये तो सभी को याद हो जाएंगे तुरंत। नेक्स्ट दोस्तों बलगीहार बांध। दोस्तों बलगीहार बांध जो है चिनाव नदी पर स्थित है। तो इसको किस प्रकार से याद करेंगे? तो देखिए बलगीहार, इससे हम लोग बोलेंगे दोस्तों पगली हार, मतलब किसी लड़की को हम लोग बोल रहे हैं कि पगली हार जाएगी चुनाव मत लड़, ठीक है, पगली हार जाएगी चुनाव मत लड़। तो पगली हार मतलब बलगी हार और चुनाव मतलब चिनाव नदी, ठीक है। तो इस प्रकार आपको रिलेटेड करके याद करना है। नेक्स्ट है दोस्तों गांधी सागर बांध, जवाहर सागर बांध और राणा प्रताप बांध। दोस्तों ये तीनों बांध जो है चंबल नदी पर स्थित हैं।
इसको कैसे याद करेंगे? तो देखिए गांधी सागर, गांधी जी, जवाहर जवाहरलाल नेहरू और राणा प्रताप, ये तीनों क्या थे? मित्र थे। ऐसे हमको रिलेटेड करना है, ठीक है दोस्तों। तीनों मित्र थे और ठंडी के मौसम में जब तीनों आपस में सोते थे तो एक ही कंबल ओढ़कर सोते थे, ठीक है ना। गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू और राणा प्रताप जी ये कौन थे? तीनों आपस में मित्र थे और तीनों एक ही कंबल ओढ़कर सो जाते थे। तो कंबल से हम लोग को याद करना है चंबल नदी, ठीक है ना। ऐसे हमको याद कर लेना है। नेक्स्ट दोस्तों अलमाटी बांध। दोस्तों अलमाटी बांध जो है कृष्णा नदी पर स्थित है। तो कैसे याद करेंगे? देखिए दोस्तों कृष्ण भगवान का जो मूर्ति होता है किससे बनता है? मिट्टी से। तो अलमाटी में एक शब्द है माटी, ठीक है। तो माटी से क्या बनता है? कृष्ण भगवान का मूर्ति। ऐसे हमको रिलेटेड करके याद कर लेना है कि अलमाटी बांध जो है कृष्णा नदी पर स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों सरदार सरोवर बांध। दोस्तों सरदार सरोवर बांध जो है नर्मदा नदी पर स्थित है। इसको कैसे याद करेंगे? सरदार, सरदार दोस्तों किसी आदमी को ही हम लोग सरदार बोलेंगे, किसी औरत को तो सरदार नहीं बोलते हैं, ठीक है। औरत को तो हम लोग सरदार नहीं बोलते हैं, तो किसको बोलते हैं? किसी आदमी को, मतलब कि मर्द को बोलते हैं। तो मर्द से हो गया आपका नर्मदा। नर्मदा में एक शब्द है दोस्तों मर्दा, है ना, उसमें एक शब्द है आधा शब्द मर्दा, तो उससे हम लोग रिलेटेड करेंगे नर्मदा नदी, ठीक है। सरदार कौन बनता है? मर्द बनता है, तो मर्द से हो गया नर्मदा नदी, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों मैटूर बांध। मैटूर, मैटूर बांध कहाँ है दोस्तों? कावेरी नदी पर। तो दोस्तों हम लोग मैटूर में एक शब्द है टूर, तो हम लोग टूर जाते हैं, मतलब कहीं घूमने जाते हैं तो कहाँ पर जाएंगे? कावेरी नदी घूमने जाएंगे, ठीक है। इस प्रकार आपको रिलेटेड करके याद कर लेना है। नेक्स्ट दोस्तों लखवार बांध, ये दोस्तों यमुना नदी पर स्थित है। अब देखिए इसको कैसे याद करेंगे? यमुना में एक शब्द है मतलब कि यमुना में एक शब्द है मुन्ना, ठीक है। तो मुन्ना जो है हमारा मुन्ना लाखों में एक है, है ना दोस्तों, हमारा मुन्ना लाखों में एक है, यानी कि लखवार बांध। इस प्रकार आपको याद करना है। नेक्स्ट दोस्तों करजन बांध। दोस्तों करजन बांध जो है वो करजन नदी पर ही स्थित है, ये तो बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों पोंग डैम। दोस्तों पोंग डैम जो है वो व्यास नदी पर स्थित है, ये भी आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट है दोस्तों, नेक्स्ट है फरक्का बांध। दोस्तों फरक्का बांध जो है वो गंगा नदी पर स्थित है। इसको कैसे याद करेंगे? देखिए दोस्तों गंगा नदी पर हम लोग को बहुत ही फक्र है, है ना, क्योंकि गंगा नदी पर नहाने के बाद दोस्तों हम लोग पवित्र हो जाते हैं, तो बहुत ही फक्र है गंगा नदी पर, तो फक्र से याद करेंगे फरक्का, ठीक है। फरक्का बांध कहाँ पर है? गंगा नदी पर। नेक्स्ट दोस्तों इंदिरा सागर बांध। दोस्तों इंदिरा सागर बांध जो है वो नर्मदा नदी पर स्थित है, ठीक है। तो इंदिरा सागर बांध कहाँ पर है? नर्मदा नदी पर स्थित है। इसको कैसे याद करेंगे? देखिए दोस्तों इंदिरा गांधी जो थी वो एक महिला थी, लेकिन काम वो बिल्कुल मर्द के जैसा करती थी, ऐसे आपको रिलेटेड करना है, ठीक है। इंदिरा गांधी कैसे काम करती थी? तो मर्द के जैसा, तो मर्द से हो गया दोस्तों आपका नर्मदा, ठीक है। ऐसे आपको याद करना है।
नेक्स्ट दोस्तों इंद्रावती बांध। दोस्तों इंद्रावती बांध जो है वो इंद्रावती नदी पर ही स्थित है, ये तो बहुत ही आसान है। नेक्स्ट है रिहंद बांध। दोस्तों रिहंद बांध भी रिहंद नदी पर ही स्थित है। तो दोस्तों ये रहे महत्वपूर्ण, ठीक है, नदी बांध परियोजनाएं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आगे का वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।